हेलो दोस्तों, क्या हाल है? मेरा नाम है अलाउद्दीन। आज का इस वीडियो में बात करने वाला हूँ, अगर आप Realme X7 Max 5G use करते हैं तो आपके लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज है। दिसंबर मंथ का जो अपडेट है आपको रोल आउट कर दिया गया है। इसमें आपको क्या फीचर देखने को मिलेंगे, क्या लेटेस्ट वर्जन देखने को मिलेंगे, क्या बग्स फिक्स किया गया है दोस्तों, इस वीडियो में आपको फुल जानकारी देने वाला हूँ, तो वीडियो को एंड तक बने रहे। इसमें आपको पूरा जानकारी देने वाला हूँ दोस्तों, वीडियो को एंड तक बने रहे। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आपने अभी तक हमारे Technicalbidu ब्लॉग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो Technicalbidu ब्लॉग चैनल को सब्सक्राइब कर देना, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब चलिए मैं बात कर लेता हूँ, अगर आप Realme X7 Max 5G use करते हैं तो आपके लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज है। December 2023 update for Realme X7 Max 5G में Realme X7 Max 5G में दिसंबर मंथ का जो सॉफ्टवेयर अपडेट है आपको रोल आउट कर दिया गया है। इसमें आपको लेटेस्ट वर्जन देखने को मिल जाएंगे 13.1.0.166 का आपको लेटेस्ट वर्जन देखने को मिल जाएंगे। 13.1.0.166 का आपको लेटेस्ट वर्जन देखने को मिल जाएंगे। सिक्योरिटी पैच की बात करें दोस्तों, सिक्योरिटी पैच आपको देखने को मिल जाएंगे। अपडेट एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच अक्टूबर 2023, नवंबर 2023 एंड दिसंबर 2023 का आपको लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच आपको देखने को मिला है। तीन मंथ का आपको लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच आपको देखने को मिला है, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर मंथ का तीन मंथ का आपको लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच आपको देखने को मिला है। इसके बाद दोस्तों सिस्टम को लेकर जो भी बग्स है वो आपको फिक्स किया गया है। जैसे कि दोस्तों एप्लीकेशन में ऐप क्लोन को लेकर कुछ भी इशू आ रहा वो भी आपको फिक्स किया गया है। वॉल्यूम एडजस्टमेंट को लेकर कुछ भी इशू आ रहा वो भी आपको फिक्स किया गया है। एप्लीकेशन आपका फंस फंस के चलना, सिस्टम को लेकर जो भी बग्स है वो आपको फिक्स किया गया है। आपका एप्लीकेशन फंस फंस के चलना, वो हीटिंग इशू आना, लेगिंग इशू आना, बैटरी ड्रेनिंग इशू आना, इस तरह का जो बग्स है इस अपडेट में आपको फिक्स किया गया है। फीचर की बात करें तो इसमें कुछ भी मेंशन नहीं किया गया कि आपको क्या क्या फीचर देखने को मिला है। फीचर में दोस्तों कुछ भी नया फीचर देखने को नहीं मिला है, जो वो पहले फीचर था वही फीचर आपको देखने को मिला है। इसमें सिर्फ आपको सिस्टम को लेकर जो भी बग्स है वो आपको फिक्स किया गया है। दोस्तों ये ऑफिशियल वर्जन देखने को मिला है, इसका मतलब है कि स्टेबल अपडेट देखने को मिला है। ये अपडेट सभी डिवाइसेस में देखने को मिलेंगे Realme X7 Max 5G में। ये अपडेट आपको मिला है कि नहीं मिला है आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना। अगर आपको अभी तक ये अपडेट देखने को नहीं मिला है तो एक वीक के अंदर दोस्तों आपको मिल जाएंगे, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आपको एक वीक के अंदर, एक वीक के अंदर दोस्तों आपको मिल जाएंगे, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। फीचर की बात करें दोस्तों, इसमें आपको कुछ भी नया फीचर देखने को नहीं मिला है। इसमें आपका एप्लीकेशन फंस फंस के चलना, कोई भी एप्लीकेशन ओपन करते, ओपन करने के बाद दोस्तों इस तरह से क्लोज करने में आपको स्लो वर्क कर रहा है। वॉल्यूम को लेकर दोस्तों इशू आ रहा वो भी आपको फिक्स किया गया है। दोस्तों ऐप क्लोन को लेकर दोस्तों इशू आ रहा वो भी आपको फिक्स किया गया है। आपका हीटिंग इशू आना, लेगिंग इशू आना, बैटरी ड्रेनिंग इशू आना, इस तरह का जो बग्स है इस अपडेट में आपको फिक्स किया गया है। तो बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट होगा, इस अपडेट को कर लेना है।
अब बात कर लेते हैं कि Realme X7 Max 5G में Android 14 का जो अपडेट है, Realme UI 5.0 का जो अपडेट है, देखने को मिलेगा कि नहीं मिलेगा। दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं, अगर आप Realme X7 Max 5G use करते हैं तो आपको Android 14 का जो अपडेट है, Realme UI 5.0 का जो अपडेट है, आपको देखने को नहीं मिलेगा। आपका डिवाइसेस लिस्ट में नाम भी नहीं दिया गया है, आपका ओल्ड डिवाइस हो चुका है, इसलिए दोस्तों आपको Android 14 का जो अपडेट है देखने को नहीं मिलेगा। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको पता चल चुका है कि अगर आप Realme X7 Max 5G use करते तो दिसंबर मंथ का जो अपडेट आपको देखने को मिला है, इसमें आपको क्या फीचर देखने को मिला है, क्या लेटेस्ट वर्जन देखने को मिला है, क्या बग्स फिक्स किया गया दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद आपको पता चल ही चुका होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद है दोस्तों प्लीज प्लीज लाइक करें, कमेंट करके बताएं दोस्तों वीडियो कैसा लगा। अगर आपने अभी तक हमारे टेक्निकल ब्लू ब्लॉग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो technical blue blog channel subscribe कर लेना। अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना। बहुत सारे भाई मुझे कमेंट करके पूछ रहे थे भाई आपका नाम क्या है। दोस्तों मेरा नाम है अलाउद्दीन। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। सब्सक्राइब के बगल में जो बेल आइकन दबा के ऑल पे प्रेस जरूर करना। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।